जय हिंद दोस्तों, मैं aaryandahariya, स्वागत है आपके अपने YouTube channel AR DEFENCE CLASS में। दोस्तों आज हम लोग जानेंगे सभी एग्जाम में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट जीके जीएस के बारे में, जो हर एग्जाम में लगभग पूछे जा चुके हैं और आप, आपके अपकमिंग एग्जाम में पूछे जाएंगे, जैसे कि Indian Army, Railway, Banking, SSC, PSC, UPSC, IAS, state police, central police और जितने भी कंपटीशन एग्जाम है दोस्तों उनमें पूछे जाने वाले सभी इंपॉर्टेंट जीके जीएस को मैं आज लेके आपके सामने लेके आया हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि कालीबंगा किस प्रदेश में स्थित है। बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ऑप्शंस देख लेते हैं, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यदि आप लोग जानते हैं तो आप, आप लोग कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी राजस्थान में स्थित है कालीबंगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह किसने कहा था? ऑप्शंस देख लेते हैं, राम प्रसाद बिस्मिल, शहीद भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, मोहम्मद इकबाल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा मैं आप लोगों को बता दूं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राम प्रसाद बिस्मिल, यानी ऑप्शन ए राइट हो जाएगा दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों जो जो कैंडिडेट चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। चलिए अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इंडियन आर्मी के एग्जाम में अक्सर ऐसे क्वेश्चन को पूछे जा सकते हैं। तो ऑप्शन देख लेते हैं, चिनाब, झेलम, रावी, सतलुज। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों झेलम हो जाएगा। इसका right answer option B Jhelum हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मछली के यकृत में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में होता है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं, vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin D. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यदि आप लोगों को मालूम है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन डी हो जाएगा दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बाबरनामा के लेखक कौन है? तो देख लेते हैं, अबुल फजल, हुमायूं, बाबर, गुलबदन बेगम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबर हो जाएगा दोस्तों। बाबरनामा के लेखक खुद बाबर जी हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना नए हैं तो। और हमारा अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, शुक्र हो जाएगा दोस्तों।
ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि बिंदुसार वंश का शासक था। तो बिंदुसार वंश का शासक कौन था देख ले, मतलब कौन से वंश का शासक था बिंदुसार? तो देख लेते हैं ऑप्शन में शुंग वंश, चोल वंश, मौर्य वंश या खिलजी वंश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मौर्य वंश हो जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा मौर्य वंश। आइए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों हमारा अगला अगला क्वेश्चन है कि लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है? तो देख लेते हैं लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है, ग्वालियर में, जबलपुर में, भुवनेश्वर या में या कोणार्क में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर हो जाएगा दोस्तों, लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर में स्थित है। चलिए देखते हैं हमारे अगले क्वेश्चन को। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जो जो आंसर जिस जिस क्वेश्चन का आप लोगों को मालूम है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करते जाइए दोस्तों, इससे हमें आपका लेवल पता चल जाए चल जाएगा दोस्तों, उस हिसाब से हम आपके लिए क्वेश्चन छांट कर लाएंगे। तो आइए देख लेते हैं हमारा अगला क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है। ऑप्शंस देख लेते हैं, चार अप्रैल, सात अप्रैल, एक मई या एक जुलाई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सात अप्रैल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन देख लेते हैं, Badruddin Tyab, Vyomesh Chandra Chatterjee, option C Abul Kalam Azad, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बदरुद्दीन तैयब, यानी कि ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि आर्थिक अपक्षय सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अक्सर ऐसे क्वेश्चन बैंकिंग के जीके जीएस चैप्टर में पूछे जा सकते हैं दोस्तों। देख लेते हैं ऑप्शंस, दादा भाई नौरोजी, बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले या सुभाष चंद्र बोस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दादा भाई नौरोजी, यानी ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। राज्य अपहरण नीति को किसने क्रियान्वित किया? तो देख लेते हैं दोस्तों यहाँ ऑप्शंस को, Lord Macaulay, Lord Dalhousie, Lord Mountbatten, Lord Gunja. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड डलहौज हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। आपके जितने भी दोस्त लोग जो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, उन तक वीडियो को शेयर कर देना ताकि उन लोगों को एग्ज़ाम में हेल्पफुल हो सके। और देखते हैं हमारे तेरहवें क्वेश्चन को कि राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है। तो ऑप्शंस देख लेते हैं, बारह, चौदह, आठ या दो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए राइट, यहाँ पर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा दोस्तों, बारह होते हैं राज्यसभा में। चलिए देखते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ। मुख्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आप लोग किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, महात्मा गांधी जी से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो ऑप्शंस देख लेते हैं, उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ छियालीस या उन्नीस सौ इकतीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ इकतीस हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी राइट हो जाएगा यहाँ पर। आइए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है। देख लेते हैं कहाँ स्थित है दोस्तों, न्यूयॉर्क में है क्या, या जेनेवा में है क्या, या वाशिंगटन डीसी में है क्या, या पेरिस में। तो दोस्तों यदि आप लोगों को मालूम है तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैं दोस्तों आप लोगों का इसका राइट आंसर बता दूं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाशिंगटन डीसी हो जाएगा दोस्तों। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। और ये क्वेश्चन बहुत से एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है दोस्तों, इस वजह से आप उसको नज़रअंदाज मत करिएगा। ये ये क्वेश्चन को आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा दोस्तों। और योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, मुख्य इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसको देख लेते हैं, ऑप्शंस देख लेते हैं, राष्ट्रपति, रा, राज्यपाल, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री हो जाएगा दोस्तों। और अब योजना आयोग को किस नाम से जाना जाता है, तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं तो नीति आयोग के नाम से जाना जाता है योजना आयोग को, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा स्टार्ट किया गया है दोस्तों। चलिए देखते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है, ऑप्शंस देख लेते हैं, ऑटोमान या एम विश्वेश्वरैया या एडम स्मिथ या डार्विन। तो दे, देख लेते हैं दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों इसका राइट आंसर मैं आप लोगों को बता दूं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एडम स्मिथ हो जाएगा। आइए देखते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर कि शिक्षा किस सूची के अंतर्गत आती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देख लेते हैं इसको। तो शिक्षा को किस सूची में रखा गया है, राज्य सूची में रखा गया है दोस्तों, कि संघ सूची में रखा गया है, कि समवर्ती सूची में रखा गया है, या इनमें से किसी में नहीं रखा गया है। तो ऑप्शंस देख लेते हैं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समवर्ती सूची में शिक्षा को रखा गया है। शिक्षा सूची को समवर्ती सूची में रखा गया है। और ये दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन था। और जो जो कैंडिडेट चैनल पर नए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मिलते हैं एक नए वीडियो में। हमारे द्वारा आप लोगों को सभी एग्ज़ाम की तैयारी करवाया जाता है दोस्तों। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।